हलो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर आपका Go4Prep की इस नई क्लास में और आज हम महान करांदिकारी अस्वाक उल्ला खान के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों अस्फाक उल्ला खान उन महांतम सहीदों में से एक हैं जिन्होंने भारत की सुतंता के लिए अपना जीवन लगा दिया अपने अनोखे बलजान से अस्फाक उल्ला खान भारत की इतिहास में एक अमर करांदिकारी बन गए दोस्तों अस्फाकुल्ला खां का जन 22 अक्टूबर 1900 को उत्तर प्रदेश के सहाजहाँपुर में हुआ था उनके पिता का नाम सफीकुर रह्मान और उनकी माता का नाम मजहर निशा था दोस्तों उनके पिता पुलिस विभाग में काम करते थे दोस्तों जब महत्मा गांधी ने असायोग आंदोलन का आवान किया था तब अस्फाकुल्ला खां स्कूल के छातर थे महत्मा गांधी के इस आंदोलन ने उनके मन पर बहुत गहरा प्रभाव डाला और वह स्वतंता सेनानी बनने की ओर अग्रसर हुए दोस्तों काकोरी में हुई ट्रेन की डकैती में उनकी सक्री भागीदारी को देखते हुए ब्रिटिस सरकार ने उन्हें बागी घोसित कर दिया चौरी-चौरा की घटना के बाद महत्मा गांधी के असायोग आंदोलन को वापस लेने से भारत के युवाओं को बहुत निरासा हुई अस्वाक उल्ला खां को भी महत्मा गांधी के इस निरने से काफी दुख हुआ और इसके बाद उन्होंने भारत को जल्द से जल्द ब्रिटिस सरकार से मुक्त कराने का प्रण लिया और अपने कारे को अंजाम देने के लिए वह अगरसर हुए दोस्तों उस समय भारत को आजादी दिलाने के लिए कई करांधिकारी गुट भारत के कई हिस्सों में सक्री थे अस्वाक उल्ला खां ऐसे ही एक गुट के साथ जुड़ गए राम प्रसाद बिस्मिल जो साजहापुर के ही रहने वाले थे इन करांधिकारियों के समूं के नेता थे अस्वाक उल्ला खां ने राम प्रसाद बिस्मिल के साथ दोस्ती की राम प्रसाद एक आरे समाजी थे जबकि अस्वाक उल्ला खां एक मुस्लिम थे भले ही इन दोनों लोगों का धर्म एक नहीं था परंत उन दोनों ही लोगों का उद्देश से एक ही था और वह उद्देश से था भारत को स्वतंत कराना दोस्तों आगे चलकर राम प्रसाद बिस्मिल और अस्वाक उल्ला खां बहुत गहरे मित्र हो गए उनकी दोस्ती इतनी प्रगार थी कि वे एक साथ कहीं पर आया जाया करते थे एक साथ ही खाना खाया करते थे और एक साथ ही भारत की स्वतंता के लिए योजनाय भी बनाया करते थे दोस्तों एक बार अस्फाक उल्ला खां को बहुत तेज बुखार हुआ और वहा राम मेरे प्यारे राम जैसे सब्द को बड़़ाने लगे अस्फाक उल्ला खां के माता पिता इन सब्दों के उच्चारण से हैरान हो गए और उन्हें लगा अस्फाक उल्ला खां को कुछ बुरी आत्माओं ने घेर रखा है क्योंकि उन्हें लगा कि अस्फाक उल्ला खां हिंदूओं के भगवान राम का नाम ले रहे हैं दोस्तों अस्फाक उल्ला खां के माता पिता ने अपने पडोसी को बुलाया और तब पडोसी ने उन्हें समझाया कि अस्फाक उल्ला खां अपने दोस्त राम प्रसाद बिस्मिल को राम के नाम से याद कर रहे हैं जिन्हें वहार राम के नाम से संबोधित करते हैं इस बात को सुनते ही रामप्रसाद बिस्मिल को बुलाया गया और अस्फाक उल्ला खाने उन्हें देखते ही गले लगा लिया दोस्तों आगे चलकर करांतिकारियों द्वारा 8 अगस्त 1925 को साजहाँपुर में एक बैठक आयोजित की गई उन्होंने हथियार खरीदने के लिए ट्रेन में रखे सरकारी खाजाने को लूटने का फैसला किया इसलिए 9 अगस्त 1925 को रामप्रसाद बिस्मिल, अस्फाक उल्ला खान, चंसेखर आजाद और अन्य कई करांतिकारियों ने मिलकर काकोरी में सरकारी खाजाने को लूट लिया इस घटना को इतिहास में काकोरी ट्रेन डखैती के नाम से जाना जाता है दोस्तों, रामप्रसाद बिस्मिल को पुलिस ने 26 सितंबर 1925 को गिरफतार कर लिया परंद अस्फाक उल्ला खान अभी भी फरार थे वह बिहार से बना रजगे और एक इंजिनिरिंग कमपनी में काम करने लगे उन्होंने वहां लगभग 10 महीने तक काम किया अब वह इंजिनिरिंग की पढ़ाई के लिए बिदेश जाना चाहते थे क्योंकि उन्हें बिस्वास था कि ऐसा करके वह भारत के सुतंता संग्राम में मदद करेंगे वह इसी उद्देश से दिल ली गए उन्होंने अपने एक पठान दोस्त पर भरोसा किया जिसने उनकी मदद करने का नाटक किया लेकिन बदले में अस्वाक उल्लाख खान को पुलिस के हवाले कर दिया दोस्तों अस्वाक उल्लाख खान को फैजाबाद जेल में बंद कर दिया गया अस्फाक उल्ला खां के बड़े भाई रियासत उल्ला खां उनके वकील थे जिन्होंने उनका और उनके साथियों का केस लड़ा था दोस्तों रामप्रसाद बिस्मिल अस्फाक उल्ला खां राजेंदर लाहडी और रोशन को मौत की सजा सुनाई गई जबकि अन्य दूसरों को उम्रकैत की सजा दी गई थी और इसी के साथ साथ काकोरी ट्रेन डकैती का केस बंद हुआ था दोस्तों 19 दिसंबर 1927 को केवल 27 वर्ष की आई में अस्फाक उल्ला खां को फांसी दे दी गई और भारत का यह महान सुतंता संग्राम सेनानी हमेशा हमेशा के लिए धर्ती मांकी गोद में समा गया दोस्तों हमासा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम IIS SSC Bank से लेटेट बहुत सारे questions और answers अपने YouTube चैनल पर upload कर रहे हैं तो आप मारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी जल से जलता आपको प्राप्त हो सके इसके अलामा Government and Comitative एक्जाम संबंधित किसी भी material के लिए आप मारे website www.go4peb.com विजिट कर सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो